नेक्स्ट जो हमारा कंपोनेंट है वो सॉइल ही है। सॉइल का ये सेकंड वीडियो है जिसके अंदर जो सॉइल कंपोनेंट कंपोज सॉइल का जो कंपोजिशन है उसके बारे में हम हम डिस्कस कर रहे हैं। जैसे मिनरल्स हैं, सॉइल के अंदर जो मिनरल्स हैं वो प्रेजेंट्स होते हैं। इसके अलावा सॉइल के अंदर ऑर्गेनिक मैटर्स है, सॉइल के अंदर ऑर्गेनिजम्स हैं, वो भी पाए जाते हैं। तो जो सॉइल के अंदर जो है, जैसे सॉइल किस तरह के टेक्सचर्स की होती है, तो जैसे अगर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो मिलीमीटर्स के अंदर सॉइल के जो पार्टिकल्स होते हैं उनको हम यहाँ पर कंकड़ या ग्रेवल कहते हैं। इसी तरह टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो से लेके पॉइंट टू मिलीमीटर रेंज की जो पार्टिकल्स होते हैं सॉइल के, उनको बालू या क्रे सैंड कहते हैं। इसी तरह पॉइंट टू ज़ीरो से लेकर पॉइंट ज़ीरो टू के जो पार्टिकल होते हैं उनको रेत या फाइन सैंड उनको कहा जाता है। इसी तरह पॉइंट ज़ीरो टू से लेकर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू तक की जो पार्टिकल्स होते हैं सॉइल पार्टिकल, उनको मृत्तिका या सिल्ट उनको कहा जाता है। इसी तरह यहाँ पर पॉइंट डबल ज़ीरो टू से लेकर उससे भी और ज़्यादा जो नीचे की जो बारीक रेंज होती होती है उसे हम चिकनी या क्ले सॉइल कहते हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो सॉइल की जो अलग अलग टाइप्स होते हैं उसके अंदर सॉइल की हमने ये टाइप्स पढ़े हैं, जैसे ग्रेवल्स हैं, बालू, कंकड़ है, रेत है, बालू है, मृत्तिका और चिकनी है। इस तरह की रे सॉइल है हमें यहाँ देखने को मिलती हैं। तो इनका कलर्स भी हमें अलग अलग देखने को मिलेंगे, पर ब्लैक, ब्राउन, पर्पल, वाइट, हल्का हल्का, इस तरह से हमें यहाँ पर सॉइल के कलर्स भी हमें देखने को मिलते हैं। तो अगर हम देखेंगे सबसे उपयुक्त मिट्टी सॉइल के लिए कौन सी होती है या जिसके प्लांट्स के लिए, तो लिविंग बीइंग के लिए तो दोमट मिट्टी होती है, जिसके अंदर जिसे लोएम कहा जाता है, जिसे लोएम कहा जाता है, जिसके अंदर जो है लगभग चिकनी, बालू, गाद तीनों, चिकनी मृत्तिका और क्ले मृत्तिका और रेत जो होती है वो समान मात्रा के अंदर होती है, उसे हम यहाँ पर दोमट मिट्टी कहते हैं, समान मात्रा में होती है। इसी तरह यहाँ पर देखिए जो सॉइल की ऑर्गेनिक मैटर होता है, जो सॉइल का जो ऑर्गेनिक मैटर में अंदर यहाँ पर इसे इसके इसे लीटर भी कहा जा सकता है, इसे डफ भी कहा जा सकता है और इसको ह्यूमिफिकेशन भी इसको कहा जाता है। और ये टू टाइप्स की होती है। इसको इसके मिनरलाइजेशन जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। एक तो इसको मोर कहा जाता है, दूसरा मड कहा जाता है। मोर जो होता है वो डेसिडियस फॉरेस्ट जो होते हैं उसके अंदर पाई जाती हैं। और जो मड, मल जो होता है वो टेम्परेट रीजन्स के अंदर पाई जाती हैं। जैसे उसके अंदर अर्थवर्म उसके अंदर, उस उसके सॉइल के अंदर जो लगभग अर्थवर्म उसके अंदर प्रेजेंट्स होते हैं मल के अंदर। इसी तरह जो ह्यूमस होती है, जो ह्यूमस है उसके अंदर जो न्यूट्रिशंस होते हैं उसके अंदर जैसे सोडियम है, पोटेशियम है, कैल्शियम है और फास्फोरस है, ये प्रेजेंट्स होते हैं। और ये पोरस होती है, यानी उसके छिद्रित होती है ह्यूमस, जिससे कि एरेशन आराम से हो सकते हैं। और सॉइल के अंदर एरेशन यानी कि वात रंध्र प्रेजेंस होते हैं, जिसकी कि रंध्र प्रेजेंस होते हैं सॉइल के अंदर, जिससे कि प्लांट्स के अंदर ऑक्सीजन जो है वो सप्लाई हो सके। इसके अलावा जो उनकी जो नेचर होती है वो सॉइल की जो है कोलाइडल नेचर होती है। उनके अंदर सॉइल के अंदर जो ऑक्सीन्स और I A A indole acetic acid जो होता है वो भी सॉइल के अंदर प्रेजेंट्स होता है। और जो इसके मेन नेचर्स जो होती है सॉइल की वो एसिडिक होती है। इस तरह अगर हम देखें तो ह्यूमरस मृदा किस प्रकार की होती है और ह्यूमरस मृदा के अंदर क्या क्या प्रेजेंट्स होते हैं उसके बारे में हम यहाँ उसका उसका कंपोजिशंस देख सकें। नेक्स्ट जो है वो जो अगर देखें तो सॉइल का जो कंपोजिशन होता है, सबसे पहला मिनरल्स हो गया, दूसरा हो गया सॉइल का ऑर्गेनिक मैटर हो गया और तीसरा जो है वो सॉइल का सॉइल के ऑर्गेनिज्म होते हैं। जैसे सॉइल के अंदर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसको दो पार्ट के अंदर बांटा गया है। जैसे वनस्पति जात जिसको फ्लोरा कहा जाता है और दूसरा जंतु जात जिसे फोना कहा जाता है। जैसे यहाँ पर फ्लोरा और फोना के अंदर हम डिफरेंस देख सकते हैं कैसे इसका निर्माण होता है सॉइल का। तो यहाँ पर जो एल्गी है फ्लोरा में वनस्पति जात के तो जैसे एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी हैं, बैक्टीरिया हैं, फंजाई हैं और एक्टिनोमाइसिटीज़ के जो मेंबर्स होते हैं, इसके अलावा जो राइजोइड्स होते हैं उनकी रूट्स और राइजोम्स जो होते हैं उसके द्वारा यहाँ पर फ्लोरा सॉइल या सॉइल ऑर्गेनिजम्स तैयार किया जाता है, फ्लोरा सॉइल तैयार की जाती है। इसी तरह जो फ्लोना है, फ्लोना सॉइल्स है, उसमें जो प्रोटोजोन्स हैं, रोटिफर्स हैं, निमेटोड्स हैं और टेन टर्मिनट्स हैं, insects, earthworms, arthropoda, molluscs, reptiles और रेड्स, इनके कारण फोना का निर्माण होता है। तो ये सॉइल को और इफ़ेक्ट करने वाले ऑर्गेनिज्म है, जिसके कारण सेल का जो सॉइल का जो कंपोजिशन है वो चेंजेस होता रहता है। अब हम यहाँ पर सिग्निफिकेशन ऑफ सॉइल ऑर्गेनिजम्स देखें तो सबसे पहला पॉइंट आता है ऑर्गेनिक मैटर। ऑर्गेनिक मैटर हमने अभी तक देखा जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, कार्बनिक पदार्थों का निर्माण सॉइल के अंदर। तो हमने देखा कि जो जितने भी जो लिविंग बींग्स होते हैं वो डेड ऑर्गेनिज्म होने के कारण कार्बनिक पदार्थों के अपघटन के कारण वो सरल सिंपली फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं और सिंपली फॉर्म में कन्वर्ट होने के कारण सॉइल के अंदर ऑर्गेनिक मैटर के रूप में प्रेजेंट्स होते हैं। दूसरा है नेचुरल स्केवेंजर्स, प्राकृतिक अपघटक। प्राकृतिक अपघटक में हमने देखा जो अपघटक होते हैं वो जैसे बैक्टीरिया हैं, फंजाइस हैं, जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स होती हैं उसको सिंपलरी फॉर्म में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। तो ये प्राकृतिक रूप से जितने भी जटिल पदार्थ होते हैं वो पुनः प्रकृति के अंदर पुनः से हमें प्राप्त हो जाते हैं सॉइल में। <coughs> इसी तरह जो नाइट्रोजन फिक्सेशन के जो कार्य है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण है, तो ये जो प्रक्रिया है सॉइल के अंदर वो उसको जो एटमॉस्फेयर के अंदर नाइट्रोजन होती है वो लगभग 78 परसेंट होती है, लेकिन जो डायरेक्ट है प्लांट्स उसका उपयोग या एनिमल्स उसका उपयोग डायरेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन कुछ बैक्टीरियाज जो होते हैं उसके अंदर ये क्षमता होती है कि वो <coughs> एटमॉस्फेयर की जो नाइट्रोजन होती है उसको एब्जॉर्ब करने का क्षमता रखते हैं। तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं वो सिम्बायोटिक एसोसिएशन के रूप में जो लेग्यूम्स प्लांट्स होते हैं उसके अंदर प्रेजेंट्स होते हैं और ये जो है वो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं और प्लांट्स को अवेलेबल कराते हैं। तो जैसे उसके अंदर देख सकते हैं जो एना एजोबैक्टीरियम है, राइजोबियम है, ये प्ला ये प्लांट्स के अंदर रूट नोड्यूल्स का फॉर्मेशन करते हैं। इसी तरह जो नॉस्टोक है, एनाबिना है, इनके द्वारा भी नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य किया जाता है। इसी तरह जो नेक्स्ट टॉपिक हम देखें तो यहाँ पर productions of growth stimulating substance यानी कि वृद्धि को बढ़ाने वाले कारक, स्टिमुलेटिंग यानी उद्दीपित करने वाले कारक, जैसे जो माइक्रोराइजा है, ये माइक्रोराइजा भी है जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन के फॉर्म में पाया जाता है। जैसे कवक है, पाइनस की जड़, साइकस की जड़ों में पाए जाने वाले कवक हैं। इसी तरह इनके द्वारा स्टिमुलस जो है हार्मोन्स है उनका सिक्रेशन किया जाता है, जैसे इंडोल एसिटिक एसिड्स हैं और इसके अलावा ऑक्सीन्स हार्मोन्स हैं, इनके सिक्रेशंस नेचुरल प्रोसेस के अंदर ही सॉइल के अंदर ये प्रेजेंट्स होते हैं, जिसके कारण जब हम प्लांट को जब सीड जब प्लांट सीड जब ग्रो करता है नेचुरल फॉर्म में अंदर सॉइल के अंदर, तो वो नेचुरल प्रोसेस के अंदर ही ग्रो करता है। तो उसके अंदर किसी प्रकार का आर्टिफिशियल हार्मोन्स हमें देखने देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसमें अपने आप ही प्रांकुर और मूलांकुर का निर्माण हो जाता है, अपने आप ही सेल्फ डेवलपमेंट प्लांट का होने लगता है। तो इसी तरह यहाँ पर देखें प्रोडक्शन ऑफ टॉक्सिक सब्सटेंस, कुछ प्लांट जो होते हैं वो हानिकारक या विषाक्त पदार्थों का सिक्रेशन करते हैं, जैसे हाइड्रोजन साइनाइड जो है वो हाइड्रोसाइनिक एसिड का फॉर्मेशन करता है। कुछ प्लांट जो होते हैं जैसे फ्यूजेरियंस लिलीन, लिनीन जो है ये अलसी के पौधे जो होते हैं वो उनको मुरझा देते हैं। इसी तरह फ्यूजेरियन निडुलम जो होता है वो अरहर जो होता है उसके कैजुनस में उसको फ्यूजेरियस के एसिड्स का फॉर्मेशन या सिक्रीट करते हैं, जिसके की कारण जो है अरहर प्लांट जो होते हैं उसके उसको उसके पौधे को समाप्त कर देते हैं। तो ये जो है वो सॉइल के अंदर ऐसे कंपोनेंट्स प्रेजेंट्स होते हैं या ऐसे बैक्टीरियाज प्रेजेंट्स होते हैं जिसके कारण जो है प्लांट्स नेगेटिव इफेक्ट्स डालते हैं किसी अदर लिविंग बींग्स के ऊपर। इसी तरह यहाँ पर जो है सॉइल का जो मिक्सचर है वो भी प्रिपेयर किया जाता है अर्थवर्म के द्वारा, जिसे हम अर्थवर्म है उसको हम किसानों का सहायक भी कहते हैं, क्योंकि जो अर्थवर्म के द्वारा जो सॉइल का डाइजेशन किया जाता है और उसकी जो लिजार्ड या ग्रहणी जो होती है उसके अंदर उसका सॉइल का पाचन होता है, जिसके कारण अर्थवर्म के अंदर उस सॉइल के अंदर जो है वो अर्थवर्म में पाए जाने वाले जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं वो उसके अंदर डिज़ोल्व हो जाते हैं और डिज़ोल्व होने के कारण वो गोली छोटे छोटे बॉल्स के फॉर्म में वापस सिक्रीट कर दिए जाते हैं अर्थवर्म के द्वारा। और इस कारण सॉइल के अंदर एयरेशन यानी हवा आराम से प्रवेश कर सकती है और न्यूट्रिशंस उसको मिल जाते हैं। तो ये मृदा को उपजाऊ बनाने का काम करते हैं। अर्थवर्म जो है वो सॉइल को उपजाऊ बनाने का काम करता है। तो सॉइल को मिक्सचर करते हैं, यानी कि उसको उलट पलट करने का काम अर्थवर्म के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट जो आता है सॉइल की जो सिग्निफिकेशन देखें तो माइक्रोराइजा। माइक्रोराइजा जो होता है वो एक्टोपैरासाइट और इंडोपैरासाइट दोनों होता है। जो सॉइल जिसके अंदर माइक्रोराइजा के अंदर एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है, ये माइक्रोराइजा जो है वो बेसिडियोमाइसिटीज के मेंबर्स होते हैं, उसके अंदर देखने को हमें मिलता है। जैसे साइकस है, पाइनस है, इसके अंदर फंजाई का, एल्गी का पाया जाना इसके अंदर माइक्रोराइजा देखने को मिलता है। तब ये प्लांट्स को है, प्लांट्स की रूट्स के अंदर बाह्य रूप में उसको प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं उसको, और अंदर की और उसको एंजाइम्स को सिक्रीट करते हैं और उसको सिक्रीट करने के बाद उसको उसके हार्मोन्स जो है उसको एक्टिव कर देते हैं। तो ये माइक्रोराइजा सॉइल के अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रोसेस को इंक्रीज़ करते हैं। इसी तरह सॉइल जो एयर होती है, सॉइल की, सॉइल एयर मृदा में वातन का, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है सॉइल के अंदर अधिक होती है और ऑक्सीजन का लेवल जो होता है सॉइल में भूमि के अंदर जो होता है कम होता है, जिसके अंदर जो है सॉइल के अंदर हवा प्रवेश कम हो जाती है, जिसके के कारण रूट्स की जो ग्रोथ होती है वो इंक्रीज़ हो जाती है। इसी तरह जो है सॉइल के अंदर जो वाटर लॉक्ड जल का जलाक्रांत अवस्था सॉइल के अंदर वो अभी देखने को मिलती है। और सॉइल के अंदर जो दलदली एरिया होता है उसके अंदर जो रूट्स होती हैं वो न्यूमेटोफोर्स रूट्स होती हैं, जिसके अंदर पोर्स प्रेजेंट्स होते हैं और वो गैसीय एक्सचेंज का काम करती है। तो न्यूमेटोफोर्स के द्वारा गैसीय एक्सचेंज का कार्य किया जाता है दलदली अवस्था के पा, में पाए जाने वाले प्लांट्स के द्वारा। इसी तरह जो सॉइल के अंदर जो है सॉइल वाटर मृदा जल जो होता है वो ग्रेविटेशनल वाटर के फॉर्म में प्रेजेंट होता है और रन ऑफ वाटर यानी कि भूमि में, भूमि की ओर गतिमान पानी या इसको अंडरग्राउंड वाटर भी कह सकते हैं या हाइग्रोस्कोपिक वाटर भी इस सॉइल के अंदर प्रेजेंट होता है और कैपिलरी वाटर भी सॉइल के अंदर प्रेजेंट होता है और केमिकल वो बॉन्ड वाटर भी सॉइल के अंदर प्रेजेंस होता है, जिसके अंदर आयरन और एल्यूमिनियम पाया जाता है। जैसे ज़मीन में पाए जाने वाले जो जल की मात्रा होती है उसको ओलार्ड कहा जाता है। इसी तरह जल की वह मात्रा या वाटर की वह कैपेसिटी जिसके कारण उसका जो यूज़ होता है वो प्लांट के द्वारा किया जाता है, उस जो मात्रा होती है उसे हम क्रिसार्ड कहते हैं। इसी तरह जो प्लांट के लिए जो अपर्याप्त जल होता है जिससे कि वो अपनी सप्लाई के लिए यूज़ नहीं कर पाता, उस जो यूनिट होती है उसे इकार्ड जल उस मात्रा को, अपर्याप्त मात्रा को इकार्ड कहा जाता है। तो इन शब्दों का उपयोग जो है अंडरग्राउंड वाटर के लिए किया जाता है, वाटर की कैपेसिटी के लिए किया जाता है। नेक्स्ट देखें तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी किसे कहते हैं। जो वाटर होल्डिंग है, जल धारण क्षमता जो होती है उसे, जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है ये कैपिलरी वाटर होता है। कैपिलरी वाटर इन सोइल, मृदा में उपस्थित केशिकीय जल होता है उसे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कहा जाता है। जो कि ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता और कैपिलरी वाटर पर डिपेंड का मिश्रित रूप होता है, जिसे हम मैक्सिमम वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कहा जाता है। तो मैं अगर हमें पूछेंगे मैक्सिमम वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या है तो ह्यूमिडिटी और कैपिलरी वाटर को मिलाकर मैक्सिमम वाटर होल्डिंग कैपेसिटी का निर्माण होता है। इसी तरह जो क्षेत्र क्षमता शब्द का उपयोग किया जाता है, जिसके अंदर फील्ड कैपेसिटी के अंदर केशीय तत्व, केशिकत्व जल यानी कैपिलरी वाटर, ह्यूमिडिटी वाटर और वाटर वेपर और केमिकल बाइंडिंग वाटर, रासायनिक बंधित जल का उपयोग इसके अंदर किया जाता है। इसी तरह जो नेक्स्ट इसके अंदर वर्ड का यूज़ होता है वो आर्द्रता तुल्यांक यानी मॉइस्चर इक्विवेलेंट का उपयोग किया जाता है। जल संतृप्त मृदा को सेंट्रीफ्यूग मशीन्स में लगभग 2440 उसका रोटेशन किया जाए, चक्कर घुमाया जाए 30 मिनट के लिए, तो जो प्राप्त होता है वह संतृप्त मृदा या मॉइस्चर आर्द्रता तुल्यांक उसका होता है। इसी तरह यहाँ पर हाइग्रोस्कोपिक कोफिशिएंट या जलाकर्षण गुणांक, जिसके अंदर जिसको ज्ञात शुष्क जो मिट्टी होती है उसके द्वारा आर्द्र वातावरण या ह्यूमिड एटमॉस्फेयर के अंदर जो अवशोषित किया जाता है जल वाष्प की मात्रा, उसे हम हाइग्रोस्कोपिक कोफिशिएंट या जलाकर्षण गुणांक कहते हैं। इसी तरह मलानी गुणांक या विल्टिंग कोफिशिएंट किसे कहते हैं? जो विल्टिंग कोफिशिएंट होता है, जो सॉइल की जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है वो इक्विवेलेंट होती है आर्द्रता तुल्यांक के यानी कि ह्यूमिडिटी कोफिशिएंट्स के और जल आकर्षण गुणांक के इक्विवेलेंट होती है, जिसे हम मलानी गुणांक कहते हैं। इसी तरह जो सॉइल का जो टेम्परेचर होता है वो सॉइल की जो रूट्स में सर्वाधिक डेवलपमेंट जो होता है रूट के अंदर टेम्परेचर में 20 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में इसका डेवलपमेंट सबसे अधिक होता है। इसी तरह जो सॉइल के अंदर जो है 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से कम टेम्परेचर होने पर जो है वो एब्जॉर्प्शन की क्रिया जो है वो रेट है वो स्लो हो जाती है और बीस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर से हाई होने पर, टेम्परेचर के हाई होने पर जो रूट है उसके अंदर ग्रोथ बढ़ जाती है और जो रूट्स होती हैं वो गहरी पतली हो जाती हैं। तो यहाँ पर टेम्परेचर जो आता है वो सॉइल को इफ़ेक्ट करता है। नेक्स्ट है हमारा जो सॉइल की जो रिएक्शंस होती हैं, सॉइल रिएक्शंस जो होती हैं वो तीन टाइप्स की जो सॉइल्स होती हैं वो नेचर के अंदर हमें देखने को मिलती है। नेचर ऑफ सॉइल्स सबसे पहले है एसिडिक, जिसके अंदर जो पीएच होती है वो सात से कम होती है। अल्कलाइंस यानी क्षारीय सॉइल जिसके अंदर पीएच है वो सात से अधिक होती है और उदासीन मृदा जो इसकी पीएच है वो सात से सात होती हैं। जो क्षारीय मृदा होती है, उस क्षारीय मृदा के अंदर तीन तरह के, दो तरह के, के स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलते हैं। जैसे ब्लैक एल्कली होती है जिसके अंदर पोटेशियम सोडियम बाइकार्बोनेट और प्रेजेंट्स होते हैं। इसी तरह जो वाइट एल्कलीज होती हैं उसके अंदर नाइट्रेट, सल्फेट और सोडियम क्लोराइड इसके अंदर प्रेजेंट्स होते हैं। और ये जल की जो प्रेजेंस होती हैं उसके अंदर ये ड्राई हो जाती हैं। और वाटर की जो हेलोफाइट्स होते हैं ये इसके अंदर हेलोफाइट्स प्लांट्स जो है इसके अंदर हेलोफाइट्स कहलाते हैं। और इसके ट्रीटमेंट के लिए इसमें जो है वो क्षारीय मृदा का ट्रीटमेंट के लिए इसमें जिप्सम का उपयोग किया जाता है, जिसे कैल्फो कैल्शियम सल्फेट कहते हैं, और उसका गंधक भी इसके अंदर यूज़ किया जाता है। जैसे सूखी घास है, डीप प्लगिंग ये जुताई की जाती है और क्षारीय मृदा का ट्रीटमेंट किया जाता है। इसी तरह जो एसिडिक सॉइल जो होती है, एसिडिक सॉइल के अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम, पोटेशियम के सॉल्यूट्स इसके अंदर प्रेजेंट्स होते हैं और ये फर्टिलाइजर्स के फॉर्म जो इसकी जो पीएच होती है वो पाँच पॉइंट पाँच से लेकर छः पॉइंट पाँच इसकी पीएच होती है। और इस जो इसकी जो इसके सुधार के लिए है calcium carbonate, calcium magnesium carbonates का स्लैग इसके उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जो प्लांट्स होते हैं जैसे रोजोडेंड्रोन है, कैजुराइना है, फ्यूकस है, इसके ट्रीटमेंट के लिए उगाया जाता है। तो यहाँ पर आज का हमारा टॉपिक सॉइल जो कि एबायोटिक कंपोनेंट है वो कंप्लीट होता है।